कुतुब मीनार को निर्माण कुशलता का एक नायाब नमूना भी कहा जाता है। इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने सन ग्यारह सौ बानवे में किया था। आज भी इसे निर्माण कुशलता का एक जीता जागता नमूना कहा जाता है। सन 1505 ईस्वी में एक भयंकर भूकंप से यह लगभग तबाह हो गई थी, लेकिन इसकी मरम्मत कराई गई जिससे यह दोबारा ठीक-ठाक हो गई। सन 1803 ईस्वी में भी एक और भयंकर भूकंप ने इसको बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया था और इसकी दोबारा मरम्मत की गई। अगर आज आप इसे देखने के लिए जाएंगे तो आपको इसके अंदर और ऊपर नहीं जाने दिया जाएगा, क्योंकि इसके दरवाजों को सरकारी तौर पर ही बंद कर दिया गया है। लेकिन ऐसा क्यों किया गया है, आइए हम जानते हैं। दरअसल कुतुब मीनार लगभग 900 साल पुरानी इमारत है और इसे देखने आए कई लोगों ने यह दावा किया है कि इसके आसपास किसी के पास होने का एहसास होता है। रात के समय पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन की इस जगह पर अनजान शक्तियों के होने का दावा किया गया था। साल उन्नीस सौ चौरासी के पहले कुतुब मीनार के अंदर और अंदर की सीढ़ियों से ऊपर जाने दिया जाता था, लेकिन 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से दरवाजों को हमेशा हमेशा के लिए बंद करना पड़ा। दरअसल 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी के दिन करीब 400 लोग इसके अंदर गए थे और सीढ़ियों के जरिए इसके ऊपर चढ़ रहे थे। इसमें से ज्यादातर स्कूल के बच्चे थे। इसके अंदर की सीढ़ियां इतनी छोटी थी कि एक समय पर कोई एक ही ऊपर या नीचे जा सकता था। इसकी इतनी ऊंचाई होने के कारण इसकी इतनी ऊंचाई होने के कारण इसमें कुल तीन सौ उनहत्तर सीढ़ियां भी हैं। इसके अंदर रोशनी का भी कोई बाहरी स्रोत नहीं था, सिर्फ बिजली के बल्ब लगाए गए थे। लेकिन अचानक ही बिजली बंद हो गई और पूरे अंधेरे में सभी लोग डर गए और नीचे की तरफ भागने लगे। सीढ़ियां छोटी होने की वजह से जल्दी से इसे उतारा भी नहीं जा सकता था। इस भगदड़ में तकरीबन 45 लोगों की मौत हो गई थी, जिसमें ज्यादातर बच्चे थे। तभी से कुतुब मीनार के अंदर जाना बंद कर दिया गया। इसे जब भी खोलने पर विचार किया गया, कोई ना कोई हादसा हुआ, इसलिए इसे सरकारी तौर पर ही बंद कर दिया गया। आज भी यहाँ रात के समय पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर के द्वारा की गई रिसर्च में यही पाया गया कि कुछ अजीब सा एहसास इस मीनार के आसपास होता है। उनका तो यह भी कहना है कि उन मृत लोगों की आत्मा आज भी इस जगह के आसपास एक हल्का सा एहसास देती है।
कुछ लोग जो इस हादसे से पहले कुतुब मीनार के अंदर जा चुके हैं, उनका भी कहना है कि इस मीनार के अंदर इस हादसे से पहले भी कुछ ऐसा एहसास हुआ करता था और आप अकेले भी अंदर जाते हैं तो ऐसा लगता है कोई और भी आपके साथ चल रहा है। वहां के प्रशासन का आज भी कहना है कि इसके अंदर किसी तरह की सेफ्टी नहीं है, इसलिए इसे बंद रखना ही आखिरी उपाय है। तो अंत में हमारे मन में भी यह सवाल उठता है कि आखिर कुतुब मीनार के अंदर वह एहसास क्या है जो हमेशा आपके साथ चलता है, और क्या सच में इसी कारण कुतुब मीनार के दरवाजों को बंद कर दिया गया? इस सब को देखकर हमें तो यही लगता है कि कुछ सवालों का जवाब ना ही मिले, उसी में सबकी भलाई होती है। तो ये थी हमारी आज की कुछ खास पेशकश। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।